अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज की क्लास में कुछ नया बताने वाली हूँ। उससे पहले इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि जो लोग इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो sginstituteoftechnicaleducation में एडमिशन ओपन है और आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप के थ्रू। तो जल्दी कीजिए, अपनी सीट रिज़र्व करिए। और बता दूं कि ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी इसकी ट्यूशन फ़ीस नहीं है। ऑनलाइन ऑफलाइन आप दोनों ही ज्वाइन कर सकते हैं। और स्पेशली लखनऊ और आसपास के स्टूडेंट्स के लिए तो बेस्ट कोर्स है ये, और ये पार्ट टाइम कोर्स है, कोई भी इसको ज्वाइन कर सकता है। तो चलिए देखते हैं। उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि लेटेस्ट अपडेट रिगार्डिंग calligraphy और ग्राफिक डिज़ाइन और sginstituteoftechnicaleducation के जो भी अपडेट्स हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो कलर में आप एक्रिलिक कलर लीजिए, पोस्टर कलर ले लीजिए, जो भी कलर्स आपके पास अवेलेबल हैं उनको ले सकते हैं। तो उसमें आपको थोड़ा सा पानी ऐड करना है और उसकी क्वांटिटी ये देखनी है कि इस टाइप से स्मूथली आपका पेन उस इंक में चल पाए। बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए इंक और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए, ये जैसे कि आप देख रहे हैं। अब आपको एक ट्रिक ये बतानी थी कि आपकी इंक अक्सर गिर जाती है, तो उसके लिए, हालांकि ये वीडियो बनाते हुए मेरे हाथ से भी बॉटल इंक की छूट गई और इंक गिर गई थी, तो मैं एक्चुअली यही बताने ही वाली थी इस वीडियो में, तो वो अभी आप देखेंगे। तो इंक में आपको क्या करना है, कॉटन कपड़ा, कॉटन तागा बहुत सारा लेके आप उसको ही डालते हैं तो आपकी इंक जो है वो गिरने से बच जाती है और इसमें आप डिप करके उसको लिख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए कि जैसे मैंने अभी बताया था आपको कि ये इंक इसमें बॉटल मेरे हाथ से छूट गई और इस तरह से इंक फैल गई पूरे पेपर पे। अब चलिए एक अपॉर्चुनिटी इसमें ये भी देखते हैं कि जो हमारी इंक ख़राब हो गई या गिर गई, जो काम ख़राब हुआ उसको हम कैसे उससे फ़ायदा उठाते हैं, उसको हम कैसे यूज़ करते हैं, यूटिलाइज़ करते हैं उस पेपर को, और उस गिरी हुई इंक से हम एक बैकग्राउंड बना सकते हैं। ये देखिए मैंने थोड़ा सा ऑरेंज कलर और ले लिया है, इसी में ग्रीन कलर की इंक भी इसमें पूरा चला गया था, ब्लैक कलर, तो उसको भी मैंने इसमें लिया है। ये देखिए ऐड किया है। तो इस तरह से ऐड करने के बाद में पेपर के ऊपर हम उसको चारों तरफ थोड़ा बहुत इधर उधर मूव करेंगे इंक डाल के ड्रॉपर से, तो अपने आप एक इफ़ेक्ट आ जाता है। और आपके पास अगर स्ट्रॉ है तो स्ट्रॉ से आप उसको फूक मार के अपनी इंक को इधर उधर फैला सकते हैं। उससे भी एक अच्छा इफ़ेक्ट आता है आपका calligraphy बैकग्राउंड बनाने के लिए। तो ये देखिए, और उसके ये काम करने से पहले आपको बहुत ही एहतियात से ये काम करना है कि आपके कपड़े ख़राब नहीं हों, आपके हाथ ख़राब नहीं हों। और नीचे कुछ रख लीजिए, जैसे मैंने न्यूज़पेपर रखा हुआ है, ताकि जो एक्सेस इंक गिरेगी, पानी गिरेगा, वो उस पेपर पे आएगा। और जो आपका टॉप है जहाँ पे आप ड्राइंग कर रहे हैं, calligraphy कर रहे हैं, वो ख़राब नहीं होगा।
तो ये देखिए बहुत ही एहतियात के साथ में ये काम करना होगा आप लोगों को, क्योंकि आप लोग बिगनर्स हैं तो इस तरह से आप इसको यूज़ करेंगे।
तो इसमें मैंने ड्रॉपर का भी यूज़ किया है, ब्रश का भी यूज़ किया है और तीन कलर्स इसमें यूज़ किए हैं।
मतलब एक और अक्सर नाइन्टी परसेंट ये होता है कि calligraphy करते वक्त।
ब्लैक तो गिर ही गया था इस पर। इंक आपके हाथ से छूट जाती है, गिर जाती है। और अगर आपके यहाँ बच्चे हैं आपके आसपास तो आ, वो कभी हाथ उन्होंने मार दिया, कभी गिर गई। मेरा ख़ुद का बेटा है, वो भी अक्सर ये करता है। तो आ, इस तरह से हम उसको आ, आपका जो मटेरियल है, जो सामान है, वो ख़राब नहीं होगा। आप उसको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो मैं बनाने कुछ और जा रही थी वीडियो और बन कुछ और गया, लेकिन I hope कि आपको पसंद आया होगा। और मुझे भी आ, ये एक टेक्निक समझ में आई कि हम कैसे जब कभी कुछ गड़बड़ होता है, कोई सामान या कोई चीज़ calligraphy करते वक्त, तो हम उसको इस तरह से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और अभी हमारा अच्छा से बैकग्राउंड तैयार हो गया। अब इसको मैं वह सूखने के लिए रख दूँगी और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊँगी कि इस पर क्या calligraphy करी जा सकती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जाने से पहले कहना चाहूँगी कि जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं, न्यू रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और कमेंट करके बताइएगा कि उनको वीडियो कैसी लगी। और जो लोग इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, अभी कुछ सीट्स बची हुई हैं, दिया आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर दिया जा रहा है, तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही क्लासेस अवेलेबल हैं और ये सिर्फ लखनऊ के स्टूडेंट्स के लिए, लखनऊ यूपी के।